राहुल वोहरा जी, जो कि अब यादों में बस गए हैं और जिनको हम बस यादों में ही अब याद कर पाएंगे। राहुल वोहरा जो कि एक Indian एक्टर, थिएटर आर्टिस्ट और यूट्यूबर थे। कुछ दिनों पहले ही वे COVID-19 टेस्ट में पॉजिटिव पाए गए थे और 9 मई को उन्होंने अंतिम सांस ली, जिनका लास्ट पोस्ट और लास्ट वीडियो हम देख और सुन चुके हैं और शायद शायद ही कभी हम उनका ये वीडियो पोस्ट भूल पाएँ, क्योंकि नहीं, शब्दों में नहीं बयां हो पा रहा है कि किस तरह से मैं भी बहुत दुखी हूँ। और वो वीडियो बार बार देख के एक अजीब से फीलिंग कि कोई इंसान ज़िंदगी चाह रहा है परंतु कितना हेल्पलेस है, और उन्होंने ये वीडियो पोस्ट की। हम भी यही प्रार्थना करते हैं कि कोई और राहुल इस तरह से ना जाए, सिस्टम की ऐसी लापरवाही से किसी और की खुशियाँ ना बिखरें। मूल रूप से Uttarakhand के रहने वाले राहुल सिर्फ 35 साल के थे। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा Guru Harkrishan Public School Uttarakhand से की थी। उन्होंने दिल्ली में एक थिएटर आर्टिस्ट के रूप में अपने करियर की शुरुआत की। 2006 से 2011 तक उन्होंने Indian theatre director Arvind Gaur के साथ काम किया। जैसा कि आप सब जानते हैं, उनका खुद का भी एक यूट्यूब चैनल है जिसमें उन्होंने विभिन्न सामाजिक मुद्दों से संबंधित वीडियो अपलोड किए थे। उन्होंने अपनी पत्नी ज्योति के साथ भी कई वीडियो बनाए थे। उनकी शादी को भी अभी छः महीने ही तो हुए थे। दिसंबर 2020 में उनकी शादी ज्योति तिवारी से हुई थी, जो कि स्वयं एक राइटर और पोएट हैं। Rahul was a famous Indian YouTuber and had received a silver and gold YouTube play button for his channel. 2014 में वे नेटफ्लिक्स फिल्म अनफ्रीडम में भी दिखाई दिए थे। उनकी एक बहन भी है, नीरू मेहरा बिष्ट। राहुल जी ने अपनी पोस्ट में कहा है कि कहा था कि मैं जल्द ही जन्म लूँगा और अच्छे काम करूँगा। सही टाइम पर अगर इनको सही ट्रीटमेंट मिल जाती तो शायद राहुल जी आज हमारे बीच होते, पर आखिरी समय तक सही ट्रीटमेंट ना मिलने के कारण वे हिम्मत हार गए और उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। राहुल जी, मैं भी आपकी वीडियो देखती थी। मैं आपको, मुझे ये वीडियो बनाते हुए भी मेरे आंखों में आंसू आ रहे हैं और आपकी वो लास्ट वीडियो देखकर तो मैं अपना दुख भी नहीं बयां कर सकती हूँ। और मैं ज्योति जी को भी, मैं कुछ बोलने के इस हालत में नहीं हूँ, बस मैं नहीं, वो वीडियो और पोस्ट देखकर आप जल्दी जन्म लीजिए और अच्छे काम करिए जैसे आपने कहा था। बस ये फीलिंग नहीं बयां हो पा रही है कि उस समय की आपने जो वीडियो पोस्ट की उसको देखकर बस मन में बहुत दुख है, बहुत ज़्यादा दुख है। अलविदा राहुल जी, हम आपको हमेशा याद रखेंगे अपने दिलों में, हमेशा आपकी याद रहेगी। अलविदा राहुल।